क्या कहूँ? कैसे कहूँ?
किससे कहूँ?
कौन सुनेगा?
समझेगा क्या? हंसेंगे तो नहीं।
डरती हूँ।
कोई नहीं है।
कुछ नहीं हो सकता।
ये आवाजें हैं हमारे ही मन की, लेकिन
हर समस्या का है समाधान। मन की बात। मन की बात।
नमस्कार, मन की बात में आज फिर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। इन दिनों हम बात कर रहे हैं समाज में फैली उन कुरीतियों के बारे में जो हमारे, आपके, सबके जीवन में मुश्किल क्रिएट करती हैं, और वो है हमारे ही मन की कमज़ोरी से उपजी हमारी एडिक्शंस, यानी कि नशे की आदतें। वो लत जो ना सिर्फ जिसको आदत है उसके लिए मुश्किल बनती है, बल्कि घर, परिवार और समाज के लिए भी बनती है। हमने टबैको और अल्कोहल के बारे में बात की है, आज बात करेंगे उन नशीले पदार्थों की यानी कि ड्रग्स की जिनकी एडिक्शन बहुत घातक हो सकती है। क्यों होती है ये एडिक्शन, क्या करना चाहिए और क्या इससे बाहर निकलने के तरीके हैं, बात करेंगे। हर बार की तरह हमारे साथ हैं वरिष्ठ मनोचिकित्सक डॉक्टर अवधेश शर्मा जी, और आज हमारे साथ हैं एक और वरिष्ठ मनोचिकित्सक डॉक्टर गौरव गुप्ता जी, जो कि पिछले 10 सालों से ड्रग की डी एडिक्शन के प्रोसेस में लगे हुए हैं और बहुत लोगों की उन्होंने मदद की है। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार।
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 doctor साहब, सबसे पहले आपसे यही जानना चाहेंगे, ड्रग्स किन्हें कहते हैं, क्योंकि अब तो कई तरह के ड्रग्स जो है, दवाइयों को भी कई बार कहा जाता है जो ड्रग्स हैं।
चीज़ें जिनका हमारे शरीर पर असर होता है और उसकी वजह से हमारी सोच, हमारी भावनाएं या हमारा बिहेवियर बदल जाता है, उसको केमिकल सब्सटेंस कहते हैं। अगर वो किसी बीमारी के लिए doctor की देखरेख में लिया जाए तो उसे मेडिसिन्स कहते हैं। उन्हीं मेडिसिन्स का अगर बिना doctor की देखरेख के या किसी नशे के रूप में या जब उसकी ज़रूरत नहीं है तब उसका इस्तेमाल किया जाए तो वो non medical use of drugs हो जाता है। यानी है तो वो दवाइयाँ ही, लेकिन अब उनका इस्तेमाल दवाइयों के रूप में नहीं हो रहा। इसमें एक और चीज़ है कि क्या लीगल है और क्या नहीं है। लीगल है अल्कोहल, टबैको और जो दवाइयाँ किसी कार्य में इस्तेमाल होती हैं, और इलीगल है यानी उनकी रोक भी नहीं, उन पे रोक लगी होनी चाहिए, समाज में बिकनी नहीं चाहिए, वो है इलीगल। और उनमें कई तरह की drugs starting from cannabis, opiate related products, कोकेन वगैरह वगैरह आ जाती है।
ज़्यादातर लोग जब ड्रग एडिक्शन की बात आती है तो लोग कहते हैं कि ये हमारे लिए नहीं हो सकता, हमारे घर परिवार के लिए नहीं होगा ये।
देखिए, जैसे जैसे समाज बदल रहा है, शुरू में एक्सपेरिमेंटेशन के तौर पे बहुत सारे लोग नशीले पदार्थों से एक्सपेरिमेंट करते हैं। रीज़न होता है स्ट्रेस, रीज़न होता है पीयर प्रेशर, और उन कारणों से वो पहली बार नशे के कोई नशीले पदार्थ को लेते हैं। लेकिन धीमे धीमे जब उन्हें उसमें कुछ अपना रिलीफ मिलने लगता है, वो ऐसा महसूस करते हैं कि ये लेना उनका एक जीवन का हिस्सा बनता जा रहा है, तब वो एडिक्शन की कैटेगरी में पहुँच जाते हैं। बहुत सारे लोग जो शुरू में एक्सपेरिमेंट करते हैं वो छोड़ भी देते हैं और वो एडिक्ट नहीं हो पाते हैं। सो एडिक्शन को डब्ल्यू एच ओ ने क्लासीफाई किया एज ए डिजीज़, जिसमें कि आदमी को विड्रॉल्स हो रहे हैं, उसको क्रेविंग हो रही है, वो डिपेंडेंट हो गया है और उसके बगैर वो अपनी ज़िंदगी अमूमन तौर पे नहीं चला पा रहा है। और जब वो इस स्थिति तक पहुंच रहा है तो कई बार फैमिली को उसमें पहचानने में थोड़ा समय लगता है। वो सोचते हैं इसका शायद व्यवहार ऐसा है या कोई ये सामाजिक प्रेशर की वजह से इस तरह से व्यवहार कर रहा है। और कई बार हमने देखा है कि बहुत देर हो जाती है और वो बहुत एडिक्टेड, फिज़िकली डिपेंडेंट हो जाता है, शारीरिक तौर पे निर्भर हो जाता है उन पे, और उस टाइम पे डॉक्टरी इलाज की एसेंशली ज़रूरत पड़ती है। अगर फैमिली उसे शुरू में ही आइडेंटिफाई कर पाए और उसकी मदद कर पाए तो हो सकता है वो इससे निकल पाए।
डॉक्टर गौरव, क्या सिम्टम्स होंगे कि जब ये भी लगे कि उसने शुरू किया है प्रोसेस या फिर वो एडिक्शन की तरफ अगर बढ़ रहा है?
सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि जब एडिक्शन में स्टार्ट होता है तो बच्चे आम तौर से दूसरे जनों से पीयर प्रेशर में देखते हैं और वो एक्सपेरिमेंट करना चालू करते हैं। एक्सपेरिमेंटेशन के टाइम में जो खास लक्षण दिखते हैं वो अकेलापन, जो एक नॉर्मल बच्चों से दोस्ती थी उनसे हट के दूसरे बच्चों की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं, उनका इंटरेस्ट पढ़ाई में कम हो रहा है, या बड़े लोगों में देखते हैं कि वो गुमसुम रहने लग गए हैं, काम से थोड़ी कंप्लेंट आने लगी हैं, जनरली वो अपने में अलूफ रहते हैं, फैमिली में अटेंशन नहीं दे रहे हैं। तो इस तरह के लक्षण जब हमें दिखने लगते हैं तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ हो रहा है। मानसिक तौर पे ये जितना रियलिटी में अपनी ज़िंदगी जी रहे थे अब उतनी आराम से नहीं जी पा रहे हैं, अकेलेपन में जी रहे हैं। साथ में जो नशा, डिफरेंट तरह के नशे हैं, जैसे कि कुछ तो लोग स्लीपिंग पिल्स खाते हैं आम तौर पे, या कैनबिस सबसे कॉमन, चरस, गांजा, इस तरह के सुल्फा, इस तरह के नशे सबसे कॉमन है। उसमें देखते हैं जनरली बंदा बहुत ज़्यादा खुश दिख रहा है, हेलुसिनेट कर रहा है, चीज़ों को प्रिज्यूम कर रहा है। जो दूसरा नशा कॉमन है वो है अफीम या उससे related opium derivatives. Opium derivatives में जो कॉमनली अब्यूज्ड है वो है ब्राउन शुगर या अफीम, क्रूड अपी ओपियम काफ़ी ज़्यादा लोग अब्यूज़ करने लगे। उसमें देखते हैं कि उनको जब भी डिज़ायर्ड क्वांटिटी नहीं मिलती, बहुत विड्रॉल हो जाते हैं, रेस्टलेस हो जाते हैं, सुबह उठते ही वो अकेलेपन में जाना चाहते हैं।
आ, साथ में मेडिसिन्स का यूज़ बहुत कॉमन होता जा रहा है, स्लीपिंग पिल, खांसी के शरबत पीना, इस तरह की चीज़ों में जनरली हम लोग देखते हैं कि वो अपना आप को एलूफ कर लेते हैं, ज़्यादा समय बिस्तर पे गुजारते हैं, काम की तरफ ध्यान नहीं दे पाते हैं।
कौन सा एज ग्रुप है जो ज़्यादा इससे अफेक्टेड होता है?
नॉर्मली स्टार्टिंग एज नॉर्मली 20 से 30 साल में ज़्यादा है, लेकिन आजकल कुछ यंग बच्चे भी 15 साल में, 17 साल में स्टार्ट कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं।
एक बार अगर बच्चा इसको, इससे गुजरता है, क्या होता है हमारे ब्लड स्ट्रीम्स में कि हम दोबारा इसकी तरफ, या क्या एहसास है, क्यों हम जाते हैं?
जो सबसे बड़ा खतरा एडिक्टिव सब्सटेंसेस में है वो ये है कि बहुत जल्दी ही कोई व्यक्ति उसका आदी हो सकता। तंबाकू और अल्कोहल में चाहे सालों लगते हों, लेकिन यहाँ पर कुछ दिनों में ही वो व्यक्ति उसका एडिक्ट हो सकता है। जब कोई व्यक्ति इसको लेता है तो कुछ देर के लिए, कुछ घंटों के लिए उसको कुछ प्रकार के शरीर के अंदर से बदलाव आते हैं, जो आमतौर पे थोड़ी देर के लिए उसे या तो रिलैक्स करते हैं या उसे प्रफुल्लित महसूस करवाते हैं, या नींद सी आने लगती है, या वो अच्छी तरह से कॉन्फिडेंटली बात कर सकता है। लेकिन जैसे ही वो नशा कम होना शुरू होता है तो फिर जो पहले उसको हो रहा था वही होना शुरू हो जाता है। तो उसे फिर से कोशिश करनी पड़ती है उस नशे को बरकरार रखने के लिए, और बहुत स्पीड से फिर वो उसको बार-बार एक्सपीरियंस को करता है, और इससे पहले कि वो रोकने की कोशिश करे वो उसके हाथ से चीज़ चली जाती है।
साइंटिफिक तौर पे एक्चुअली आजकल बहुत सारी रिसर्च हो रही है, उसमें ये कह रहे हैं कि डोपामीन एक ब्रेन में केमिकल है जो कि मेन कारण है जिसकी वजह से एडिक्शन करते हैं, और उससे अचानक से डोपामीन ड्रग्स जो हैं डोपामीन रिलीज़ करती हैं ब्रेन में, और उससे बहुत खुशी की फीलिंग महसूस होती है, और वो खुशी की फीलिंग जो है वो बहुत एडिक्टिव है। और वो प्रोसेस जो है वो, वो पाथवे प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स से कंट्रोल होता है। प्री फ्रंटल कॉर्टेक्स एक ब्रेन का हिस्सा है जो कि इसको कंट्रोल कर सकता है, लेकिन बच्चों में वो डेवलप नहीं होता है। तो सबसे बड़ा सोसाइटी के लिए थ्रेट ये है कि अगर कोई यंग बच्चे इसको एक्सपेरिमेंट करें तो उनका एडिक्शन होने का बहुत हाई चांसेस है। एज वेल एज ये डोपामीन को बार-बार रिलीज़ करना या वो प्लेजर बार-बार अचीव करना एडिक्टिव है, और उस वजह से वो एडिक्ट होते जा रहे हैं।
हमने एक पेरेंट्स से बात की जिनका बच्चा इससे गुजर रहा था और पूरा परिवार फिर कैसे उससे गुजरा, उसके बारे में देखते हैं।
मेरा इकलौता बेटा 20 साल का है। पिछले साल कैंसर से मेरी पत्नी की डेथ हो गई थी। तब से हमारी पूरी ज़िंदगी जैसे उजड़ गई है। मैं काम में बिज़ी रहता था। मेरे बेटे का ऐसे मुश्किल समय में साथ देने वाला कोई नहीं था। वो घर में अकेला रहता था। फिर उसके एक दोस्त ने उसको गांजा ट्राई करवा दिया, ये कहकर कि उससे इसका अकेलापन दूर हो जाएगा। और फिर मेरे बेटे ने गांजा लेना शुरू कर दिया और उसके अलावा और भी ड्रग्स लेने शुरू कर दिए। वो रोज़ नए दोस्तों को घर पर लेकर आता और पार्टियों में बिजी रहता और खुश भी रहने लगा। मुझे लगा कि चलो अब अपने दोस्तों के साथ मिलकर ये खुश रहता है, तो मैंने भी ध्यान नहीं दिया। लेकिन उसके ड्रग्स लेने की भनक मुझे तब लगी जब मेरी अलमारी से रोज़ पैसे गायब होने लगे। तब मुझे उस पर शक हुआ और मैंने उसके कॉलेज के फ्रेंड से पूछताछ की तो मुझे पता चला कि ये पिछले दो महीनों से कॉलेज ही नहीं जा रहा और ड्रग्स लेना शुरू कर दिया है। तब मैंने मेरे बेटे से पूछताछ की तो उसने ड्रग्स लेने की बात कबूल की। अब मैंने उसे ट्रीटमेंट सेंटर भेज दिया है और उसकी काउंसलिंग भी करवा रहा हूँ। भगवान का बहुत शुक्र है कि मैंने टाइम से अपने बेटे को संभाल लिया, वरना वरना उसकी पूरी ज़िंदगी बर्बाद हो जाती।
डॉक्टर शर्मा, ये जो जैसे हमारे सामने ये बात आई कि मदर की डेथ के बाद अकेलापन, तो कुछ ऐसी सिचुएशंस पर्टिकुलर होती हैं जो बच्चे को या किसी भी इंसान को ट्रिगर कर सकती हैं या उस तरफ लेकर जा सकती हैं?
कोई भी ऐसी सिचुएशन जो तनावपूर्ण हो, उसमें हम उससे निकलने के तरीके ढूंढते हैं। अब उस समय में हमें कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाए जो हमारी मदद कर सकता है, तो हम उसकी मदद से नैया को पार लगा सकते हैं। लेकिन कोई ऐसा मिल जाए जो हमें इस रास्ते पर ले जाता है, तो इससे पहले कि हम पहचान पाएँ, उस व्यक्ति का साथ होता है और हम उसमें फंस जाते हैं। तो कोई भी ऐसी सिचुएशन स्पेसिफिकली तो नहीं है जिसकी वजह से लोग ड्रग्स में पड़ जाते हैं, लेकिन हाँ, तनावपूर्ण वातावरण, अकेला है, किसी फेलियर को महसूस कर रहा है, कोई बड़े नहीं है जिसके साथ वो कोई बात अपनी डिस्कस कर सके, या उसे अपने जीवन में जो जीवन कौशल चाहिए कि लोगों से कैसे ना कह सके, वो नहीं उस समय में आते, तो वो सर्कल में बहुत जल्दी फंस सकता है।
डॉक्टर गुप्ता, इन्होंने कहा कि अपने बच्चे को मैंने डी एडिक्शन सेंटर्स भेजा। एक पहले मिथ ये आप क्लियर चाहते हैं कि पूरी तरह से ड्रग्स की एडिक्शन से निकला जा सकता है?
ड्रग से निकलना भी एक पूरा एक कंप्लीट रिनोवेशन है एक आदमी का। उसके लिए उसको सबसे पहले द बिगेस्ट प्रॉब्लम इसकी अपना सेल्फ इच्छा नहीं होती है। बहुत सारे लोगों में ये इच्छा होती है कि अभी हम और करना चाहते हैं। सो, सबसे पहले जो चीज़ सबसे ज़रूरी है वो ये है कि एक सेल्फ डिज़ायर।
और जिसमें सेल्फ डिज़ायर होती है डेफिनेटली अगर वो एफर्ट करता है तो इससे निकल सकता है।
क्या कुछ शामिल है डी एडिक्शन के इस प्रोसेस में?
डी एडिक्शन के प्रोसेस में बेसिकली रिहेबिलिटेशन में सबसे पहला तो है कि शारीरिक और मानसिक तौर पे उसका ट्रीटमेंट करके हम लोग उसे एक नॉर्मल स्थिति में लाते हैं, जिससे कि वो चीज़ों को अच्छे से समझ सके और उसमें ये कॉन्फिडेंस हो कि मैं ज़िंदगी को बगैर ड्रग के भी जी सकता हूँ। साथ में फिर हम दूसरा प्रोसेस होता है रिहेबिलिटेशन का, जिसमें उसे ये सिखाते हैं कि बार बार उसके मन में ऐसे ख्याल आ सकते हैं कि मैं दोबारा से ड्रग ले लूँ और ऐसी इच्छा जाग सकती है कि ड्रग लेने में मेरी ज़िंदगी ज़्यादा अच्छी थी और उसको बदलने के लिए तुम्हें अब एक नई ज़िंदगी जीनी है, जिसमें परिवार, समाज और तुम्हारी सेहत, ये तीनों ही दायरे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं, ना कि केवल तुम्हारा प्लेज़र, केवल खुशी। हम उसे जब समझाते हैं तो ये भी एक इंपॉर्टेंट रहता है कि वो एक स्टेबली ज़िंदगी जीने के लिए इन केमिकल पे बेस होके अपनी ज़िंदगी नहीं जी सकता है। उसे इस केमिकल के आधार से निकल के एक खुशी के दूसरे आधार ढूँढने पड़ेंगे, जैसे काम, फैमिली या समाज। इस तरह के जब आधार वो ढूंढ लेता है तो वो अपना फोकस लाइफ का चेंज कर लेता है और वो ड्रग एडिक्शन से निकल पाता है।
doctor साहब, दवाइयों का कितना इस्तेमाल ज़रूरी है, मतलब कितना यूज़ करना पड़ता है और फिर कितनी देर तक?
ये देखना पड़ता है कि वो किस चीज़ का इस्तेमाल कर रहा। कुछ चीज़ें तो छोड़ने में मुश्किल इतनी नहीं होती, आ, पर अगर बहुत लंबे समय तक ले रहा है और छोड़ते वक्त उसे साइकोलॉजिकल या फिज़िकल विड्रॉल्स बहुत ज़्यादा होते हैं तो उस समय में उसकी मदद करने की ज़रूरत पड़ सकती है। ये प्रोसेस कुछ केसेस में 10 से 15 दिन, थोड़ी सी मेडिसिन की मदद, कुछ केसेस में 3 से 6 महीने, आ, लेकिन इसको परमानेंट नहीं बनाने की ज़रूरत। ये नहीं कि आपने एक चीज़ छोड़ी और दूसरी चीज़ शुरू कर दी, और ये सिर्फ डॉक्टरी सलाह के अंदर ही होना चाहिए। आ, लेकिन जो नशे करते हुए उसके शरीर पर असर पड़ा, उसको बेहतर करने के लिए कुछ खास तरह के विटामिन्स या न्यूट्रिशंस, या अगर कोई कॉम्प्लिकेशंस हुई हैं, शरीर के किसी हिस्से पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ चुका है, उसे ठीक करने के लिए, और कई बार कुछ साइकेट्रिक प्रॉब्लम्स भी इस दौरान में शुरू हो सकती हैं, तो उनके इलाज के लिए ज़रूर दवाइयों की ज़रूरत पड़ सकती है।
तो एक ऐसी महिला से बात की कि जो जिनके हस्बैंड ड्रग्स में हैं और वो किस तरह से सफ़र कर रही हैं, उन, उनकी बात सुनते हैं।
मेरी शादी दस साल पहले हुई थी। शादी क्या, मैं कहूँ कि मैं नरक के द्वार में घुसी थी, जबकि मैं अपने हस्बैंड को पहले से जानती थी। क्या जांबाज, ज़िंदगी को जीने की इच्छा, मुझे बहुत अट्रैक्टिव लगता था उस समय।
फिर मुझे पता चला कि वो चरस लेते हैं। मैंने कहा ये क्या? कहते हैं कि रिलैक्स करने के लिए थोड़ा लेते हैं, शादी के बाद छोड़ देंगे। शादी के बाद क्या? मुझे समझ में आया कि वो किसी भी चीज़ को सीरियस नहीं लेते, फैमिली में कोई इज्जत ही नहीं है, बिजनेस में कोई ध्यान ही नहीं है। पर फिर मैंने जैसे ठाना कि मैं उन्हें सुधारूंगी। अगर वो ड्रग्स लेते थे तो मुझे लगता था मुझमें कुछ कमी है, मैं उन्हें प्यार और सेवा नहीं दे रही। धीरे धीरे पैसे के लिए उन्होंने चीज़ों को बेचना शुरू कर दिया। ये तो मैं कभी सोच भी नहीं सकती थी कि मेरे साथ ऐसे। फिर मेरे गहने भी बिल्कुल बदल गए। वो जब ठीक होते थे तो बहुत अच्छे, पर कुछ घंटों बाद जैसे कोई और ही उन पर सवार हो जाता था। मैंने क्या नहीं किया, मैंने डॉक्टरों की सलाह ली, उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ भी मैंने, उनकी जानकारी के बिना भी मैंने उन्हें दवाइयाँ दी, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अब क्या, अब मेरी बच्ची भी बड़ी हो रही है, वो पूछती है कि पापा क्या करते हैं, क्यों नहीं उससे बोलते, क्यों उसके लिए कुछ लाते नहीं, उसके पापा औरों के पापा जैसे क्यों नहीं है। मैं क्या जवाब दूँ?
doctor Gupta, एक ऐसा परिवार जहाँ सब कुछ होते हुए भी सिर्फ एक वजह से सब कुछ बिखरता हुआ, क्या इम्पैक्ट पड़ता है एक जब ड्रग्स ले रहा है कोई इंसान उसके पूरे परिवार पर?
ऐसा कहते हैं कि एडिक्शन जो है वो इंडिविजुअल की डिजीज़ नहीं है, पूरे परिवार की डिजीज़ है। अनफॉर्चुनेटली हम लोग सामाजिक तौर पे एडिक्शन को केवल एक सामाजिक पहलू से ही देखते हैं, बट मेडिकल पहलू ये कह रहा है कि एक बीमारी है, मानसिक बीमारी, जिसमें बंदे को ये आभास ही ख़त्म हो जाता है कि उसकी ज़िंदगी में क्या अच्छा है क्या बुरा है। और इस पहलू को रीइस्टेब्लिश करने के लिए ज़रूरी है कि उसको ये मौका दिया जाए, उसको अच्छे से इलाज कराया जाए, उसको कुछ समय के लिए किसी ट्रीटमेंट सेंटर भेजा जाए जहाँ पे वो ड्रग से दूर रह के अपनी मानसिक स्थिति को ठीक कर सके। और एक बार जब मानसिक स्थिति ठीक होती है तो वो भी एक नॉर्मल ज़िंदगी जीना चाहता है।
इन्होंने कहा कि मैंने एफर्ट्स किए, doctor से बात की, लेकिन उसका इम्पैक्ट नहीं दिख रहा। कहाँ सही तरीके से फैमिली भी कैसे सपोर्ट कर सकती है?
ये इतने सालों से उनसे कह रही हैं, उसका कोई असर नहीं हुआ, क्योंकि कहीं ना कहीं उन्होंने ये भी देख लिया कि अच्छा ठीक है, ये कहती हैं अगले दिन बात ख़त्म हो जाती है, वो साइकिल जो है वो चलता जा रहा है। तो कहीं ना कहीं परिवारों को कहना पड़ता है कि हम आपकी मदद के लिए तैयार हैं, लेकिन आपको भी शुरुआत करनी पड़ेगी और उसके लिए फिर लिमिट सेटिंग और टाइम सेटिंग होनी ज़रूरी है। पर एक बार अगर वो प्रोसेस शुरू हो जाए तो उसके बाद फिर पुरानी बातें उठा के लाना, आ, उसके बाद ये कहना कि तुमने तो कभी भी ऐसा नहीं किया, तुम तो कभी भी अच्छे पति नहीं थे, तुम्हारी वजह से मेरी ज़िंदगी में ये हो रहा है वगैरह वगैरह, तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होता, बल्कि वो उस व्यक्ति को उससे बाहर आने में बाधक बनते हैं।
जो सबसे बड़ी आघात होता है एक व्यक्ति जो कि एडिक्शन में फंसा हुआ है, वो होता है उसके आत्मविश्वास पर और उसके सम्मान पर, क्योंकि सालों से वो सबसे यही सुन रहा है कि तुम अच्छे नहीं हो। आ, लेकिन जब वो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है तो जो उसके एफर्ट हैं उन एफर्ट्स को भी सराहा जाए। आ, साथ ही साथ अगर माहौल कुछ ऐसा बनाया जाए जिसमें कि खुशी मिले, जिसमें कि उसे अच्छा लगे, जिसमें उसे ये पता लगे कि जब मैं छोड़ के आऊँगा तो मेरे लिए एक नया जीवन, एक नया परिवार मेरी वेट कर रहा है, तो उसके लिए उससे बाहर निकलना आसान हो जाता है।
एक बार अगर डी एडिक्शन के प्रोसेस से हो गए, घर पहुँचे, उसके बाद कौन-कौन सी ऐसी बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि रिलैप्सेस ना हो?
देखिए, जो सबसे पहली I think सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि अपने इलाज को ये ना समझें कि कंप्लीट हो गया है। किसी न किसी तरह से अपने मन को बार बार ये रिमाइंड कराना ज़रूरी है कि आप इस प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं और ये प्रॉब्लम दोबारा से आपको पकड़ सकती है। तो जब आपके मन में ये डर रहता है तो आप उसमें पूरा प्रिकॉशन लेते हैं, आप अच्छे से मेहनत करते हैं। एज वेल एज धीमे धीमे सब चीज़ें नॉर्मल होने में धीमे धीमे समय लगता है। बहुत सारी बार हमने ऐसा देखा है कि जो आदमी डी एडिक्शन सेंटर में आया, ट्रीटमेंट के लिए आया, वो ये समझता है कि वो परिवार पे कोई बहुत एहसान कर रहा है। अपनी ज़िम्मेदारी या अपनी कमी या अपनी बीमारी को ना समझ के वो सारी उम्मीदें परिवार से रखता है और थोड़ी सी कोई पारिवारिक परेशानी आने में वो वापस उसी चीज़ में जाने की कोशिश करता है। तो परिवार को और उनको साथ में बैठ के ये तय करना चाहिए कि ये पूरे ट्रीटमेंट में परिवार का क्या रोल है और उनका क्या रोल है, और उस रोल को अच्छे से डिफाइन करके रेगुलर उसमें हेल्प लेनी चाहिए। ऐसा माना जाता है कि अगर कोई जना रेगुलर थेरेपी में रहता है, रेगुलर इलाज में रहता है लंबे समय तक, तो उसके इस प्रॉब्लम से निकलने के चांसेस धीमे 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 काफ़ी इम्प्रूव हो जाते हैं।
एक भी दिन अगर फिसले तो उसको वहीं पे सचेत होने की ज़रूरत है, क्योंकि वो एक दिन जो है वो फिर से पूरी एडिक्शन की शुरुआत कर सकता है।
doctor गुप्ता, कुछ आप ऐसी बात कहना चाहेंगे कि कैसे समाज बच्चों को इस कहना चाहिए विषय सर्कल, इस भंवर से में घुसने से बचा सकता है, क्या ऐसी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए?
मुझे ऐसा लगता है कि सबसे ज़रूरी चीज़ है कि माँ बाप को ये पॉसिबिलिटी रखनी चाहिए कि ऐसा हो सकता है और बच्चों से इस बारे में बातचीत करनी चाहिए, एजुकेट करना चाहिए। स्कूल में काउंसलर्स को, डॉक्टर्स को रेगुलरली इस चीज़ पे, टॉपिक्स पे, पोस्टर्स के तौर पे, बच्चों को समझाने के तौर पे कुछ एग्जाम्पल्स सेट करने चाहिए जो कि इन्हें गाइड कर सके। और I think prevention is better than the cure and they should follow that.
Doctor Gaurav Gupta, doctor Awadhesh Sharma ji, thank you so much, आज हम ये सब बातें कर पाए। नमस्कार।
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 मन में कोई बात उठ रही है, आपका स्वागत, आप हमें ईमेल कर सकते हैं।
हमारा ईमेल आईडी है contact us at Mann Ki Baat dot com और वेबसाइट एड्रेस है W W W dot Mann Ki Baat dot com. आज की मन की बातों का सार, तनाव, जीवन का कोई नकारात्मक मोड़, पारिवारिक रिश्तों में तनाव या हम उम्रों का दबाव, ये सब नशा आजमाने को प्रेरित कर सकते हैं। नींद और खांसी की दवा का भी नशे के रूप में दुरुपयोग किया जाता है। अचानक अकेले रहने की इच्छा, पढ़ाई में ध्यान न लगना, तेजी से नए नए दोस्त बनाना, भावशून्यता, ये सब नशे के सेवन के संकेत हो सकते हैं। नशे की लत एक पारिवारिक बीमारी है जिससे उबरने के लिए पारिवारिक सहयोग अत्यंत आवश्यक है। नशे की लत से जूझते व्यक्ति को जीवन में, परिवार और समाज में एक उद्देश्य की तलाश करनी चाहिए। लत से उबरने की प्रक्रिया में विशेषज्ञों का सहारा मददगार होता है। लत से उबरने का प्रयास कर रहे व्यक्ति को भरपूर प्रोत्साहन और सहयोग दें। एक भी बार दोबारा सेवन वापस लत की शुरुआत कर सकता है। स्कूलों में जागरूकता अभियान और जीवन कौशल प्रशिक्षण नशा ना आजमाने में सहायक सिद्ध होते हैं। A drug addict needs some meaning in his life, work, family and society to shift focus from drugs to rehabilitation.
मन की बात में आज इतना ही, आगे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।